कि डेट, इलेक्शन का शेडियूल, इलेक्शन की प्रक्रिया, ये कारेच्छे पिरवाजन आयोग का है। पदिश की सरकार हमेशा से आयोग का सयोग करती आई है और करती रहेगी, पूरा मानसवान उनका करता हूँ और हम चाहते हैं कि हम सबका जो सामुएक अबजेक्टिव है, जो हमारा लक्ष है, वो चुनाव संपन हो, लोगतंद मजबूत हो, ताकि प्रदान पमुख चुनकर डाओं की सरकार बन सके, और मैं तो चाहता हूँ कि जो चुनाव नहीं भी हुएं, चाहे वो लगनिकंद के ह वो चुनाव भी जल्दी हूँ, ताकि हर जगे चुनाव समय पर होते रहें, यह मैं समस्ता बहुत मेदपून हैं. जो आदेश आया है, मैं उसका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, और मैं धनेवा देना चाहता हूँ, अपनी तरफ से, परदेश की जनता की तरफ से, मानने सुप्रीम कोर्ट का, कि उन्होंने आज जो आदेश पारित किया है, जो जिशा दिरदेश दिये हैं, उससे और मुझे खुशी इस बात की भी है, कि मानने सुप्रीम कोर्ट में, जो जो नोटिफिकेशन परदेश की सरकार ने हमारे मंतरा ने निकाला था, पंचायतों के नर्मान को लेकर, पंचाय समितों के नर्मान को लेकर, उन सभी को वैदे ठराया है, और इससे पहले जित्ती संपन कराने का इस तरह का दिशा निर्जे सुप्रीम कोर्ट का आया है, मैं इसका स्वागत करता हूँ, लोगतंतर में चुनाफ होने चाहिए, और ग्रामीन परिपेक्ष में रहने वाले लोगों के लिए ये चुनाफ अतिंद मैद पॉर्ण है, हम शुरू से कहते आए हैं कि चुनाफ समय पर हो, लेकिन क्योंकि हाई कोर्ट में चुनाफी दी गई, मामने सुप्रीम गोर्ट में पहुंचा, लेकिन आज मैं समस्ता हूँ, जीत लोगतंतर की हुई है, जीत हम सब लोगों की जो चुनाफ कराना चाहते हैं, मानने दिर्वाचन आयोग जो एक सामद का चुनाफ कराने के लिए, वो सब उपलब्त कराने के लिए हम पहले भी ततपर थे और आज भी तयार हैं, हम लोगों ने जो चुनाफ हो रहे हैं, आप जानते हैं सर्पंजो के चुनाफ चल रहे हैं, और एक तरह का, क्योंकि मामला कोर्ट में चला गया था, तो बिलंभो को सुनने के बाद, सुप्रीम कोट ने ये कहा है, कि चुनाफ अप्रल तक संपन कराने हैं, मैं समझता हूँ, एक अच्छा निड़ने है, मैं इसका स्वागत करता हूँ, और मुझे बहुत खुशी है कि जिला परिशत के प्रमुक और पंच्या समेति के परदान का कानून बन गया है, संख्या बल के अधार पर, लेकिन जन विरोध बहुत जादा है, पुरे देश में, नौजवान लोग, हर परदेश में, पुरे मुल्क में आज अवाज उठा रहे हैं इस कानून के खिलाफ में, तो सरकार को किन सरकार को चाहिए, इतना जब विरोध हो संख्यान लें, सुजाद लें, संखोधन करें, बिल में तबदीली लाएं, बिल को वापिस लें, और अंत में सुप्रीम को निर्णे करेगा, कि ये सीय का कानून वैलिड है कि नहीं है, लीगल स्क्रूपनी में जब सुप्रीम कोट अपनांते निर्णे देगा, तब मालू निर्णे निर्णे कोने बतने सुप्री壓 और कि में पारित गया, इस प्रकार का एग ऌनिर्णे की सब्यां कि नहीं होगा, इसे के बाद सब हमारे, जू जो भी हम लोग को पोलिटिकल या लिजिस्टेटिव ने सुप्र कारवाई क tries सब अबद को माने जो पढ़ रहे हैं, उसमें इस प्रकार का विलम करना मैं समझता हूं सही नहीं था क्योंकि बड़े दिहान से विपक्ष को भी सुनना चाहिए कि गवर्नेस अब क्या बात बोल रहे हैं और जब अभिवाशन के ओपर चर्चा होती है उस पर अपना तर्क वो रख सकते हैं खामिया है उसको निकाल सकते हैं सुझाब दे सकते हैं संचोदन के बात कर सकते हैं लेकिन भाशन को सुनना ही नहीं और सिरफ पॉलिटिकल पॉइंट स्कोर करने के लिए वॉक आउट करना मैं समझता हूँ कहीं न कहीं राजमी जादा है और जो हमारी रिती निती है विदान सवा की परिपार्टी है उसको दर्गनार करकर रेकाम किया गया है लेकिन क्योंकि मामला कोर्ट में था ऐसे बहुत से लोग थे जो शायद यह उम्मीद लगाए बैठे थे कि चुनाव और पोस्पॉन हो जाएंगे लेकिन चुनाव सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अब जल्द हो रहे हैं तमाम तेरे की बातों पर अब विराम लग चुका है और मुझे खुशी है कि सुप्रीम कोर्ट ने वो सही निरने लिया जिदके अबको उम्मीद थी